हेलो एवरीवन, हम बात कर रहे हैं Redox Reactions पे, और redox reaction में हमने फर्स्ट पार्ट कंप्लीट डिस्कस कर लिया, that is oxidation number क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसके बारे में हमने कंप्लीट डिस्कशन कर लिया है। अगर किसी ने भी वो पार्ट नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके वो पीछे वाली वीडियो देख ले, क्योंकि उसका यूज आगे आने वाली वीडियोस में बहुत होने वाला है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि कैसे oxidation state वेरी करती है, या oxidation state बहुत तरीके से डिफरेंट मॉलिक्यूल्स में डिफरेंट डिफरेंट होती है, किस तरीके से होती है। आज हम उनके स्ट्रक्चर का एक छोटा सा पार्ट समझेंगे, कैसे हम स्ट्रक्चर्स की फॉर्मेशन करना शुरू करते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आपके लिए बनने वाला है। और साथ में अगर यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और साथ में अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो शुरुआत करते हैं हम redox reaction में। जैसे हमने लास्ट पार्ट में डिस्कस किया कि H2SO4 हमारा एक कंपाउंड है और इस कंपाउंड में मैंने oxidation state निकालने की कोशिश की। मैंने कहा इस कंपाउंड में सल्फर की oxidation state क्या होगी, तो हमने कहा बहुत आराम से हम इसकी oxidation state निकालते हैं कि बिल्कुल लेफ्ट हैंड साइड से चलना शुरू कर दो, और जब आप लेफ्ट हैंड साइड से चल के जाओगे तो जो जो एटम आता जाएगा उनका चार्ज ले लो साइड एटम का, और जो जिस एटम की आपको oxidation state निकालनी है उसके लिए एक्स अज्यूम कर लो। तो हम चल पड़े, हमने कहा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन पे प्लस वन होते हैं, कितने हाइड्रोजन है तो दो हैं, बहुत अच्छी बात है। ये हम डिस्कस कर चुके हैं x plus minus two into four, हम बहुत अच्छे से निकाल चुके, चार्ज उसके बराबर होता है, तो हमने x की वैल्यू निकाल ली थी, that is plus six, ये हमारे पास वैल्यू आ गई थी, बहुत बढ़िया। अब मैं जरा इस बात को समझने चला और मेरे को एक चीज समझ में आई, और वो ये आई कि जो भी एलिमेंट है, जो भी एलिमेंट है, जैसे मान लो सपोज करो मैं ए हूं, मेरी पॉकेट में हजार रुपए पड़े हुए हैं, बहुत बढ़िया, हजार रुपए, ठीक है। मेरे सामने कोई भी आ जाए, बी आ जाए, सी आ जाए, डी आ जाए एंड सो ऑन, मुझे पैसे देने हैं, क्योंकि मेरे पास में टोटल अवेलेबल पैसे कितने हैं और अवेलेबल है मेरे पास हजार रुपए। मेरे को अगर यदि सी को देने, डी को देने, ई को देने, तो मैं मैक्सिमम कितने रुपए दे सकता हूं, मैं मैक्सिमम कितने दे सकता हूं, हजार तक दे सकता हूं। भाई इन तीनों को दूंगा तो टोटल समेशन तो हजार ही दे सकता हूं, इससे ज्यादा तो मैं दे नहीं सकता। बात क्लियर हो गई। अगर मेरे दिमाग में ये चीज चल रही है कि भाई हजार रुपए मेरे पास प्रेजेंट है और मैं जब डिस्ट्रीब्यूट करने जाऊंगा, या मैं बड़े दिल वाला हो गया, मैंने इनको बांटने की कोशिश की, तो जब मैं बांटूंगा तो मैं मैक्सिमम कितने दे सकता हूं, मैक्सिमम तो हजार ही दे सकता हूं, क्योंकि मेरी पॉकेट में हजार ही है, हजार से ज्यादा मेरे पास पैसे ही नहीं है। हजार से कम मैं कितने भी दे सकता हूं, लेकिन हजार से ज्यादा कभी भी नहीं दे सकता, कभी नहीं दे सकता। बात क्लियर हो गई। अगर यदि मैं नहीं दे सकता तो मेरे सामने एक चीज आई निकल के, और वो ये आई, मैंने कंपाउंड देखा कुछ, जैसे मान लो सपोज करो मेरे पास में कंपाउंड है H2SO5, मेरा कंपाउंड है ये।
मैंने कहा भाई इसमें सल्फर की oxidation state निकाल के दिखाओ। हम चल पड़े, चलो भाई सल्फर की oxidation state निकालते हैं। वही फॉर्मूला हमने यूज किया, कौन सा? हाइड्रोजन। सबसे पहले हाइड्रोजन आया, बहुत बढ़िया, दो से गुणा किया, प्लस प्लस कौन आ गया? सल्फर, जिसकी oxidation state मुझे कैलकुलेट करनी है। सल्फर that is x, कितने सल्फर है वो? एक है, तो एक्स प्लस आगे बढ़े ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पे माइनस दो चार्ज, कितने ऑक्सीजन है? पांच है, तो पांच से गुणा बराबर जीरो। एक्स की वैल्यू निकाली तो two plus x minus ten बराबर जीरो, और एक्स बराबर कितनी? एट। जरा आप गौर करो और ध्यान से देखो तो मेरे पास सल्फर जो कि कौन से पीरियड के, that is sixteen period, sixteen group, sorry sixteen group का एलिमेंट है। और जब सिक्सटींथ ग्रुप का एलिमेंट है, मैंने इससे पूछा, मैंने भाई तेरे पास मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? तो इसने कहा मेरे पास मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो सिक्स होते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन फैमिली में आप जानते हो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं? सिक्स होते हैं ऑक्सीजन फैमिली में। फ्लोरीन फैमिली में कितने होते हैं? तो सात होते हैं। हेलोजन फैमिली में मैक्सिमम सात होते हैं। अगर मैं नाइट्रोजन फैमिली की बात करूं तो इसके पास में पांच होते हैं। नोबल गैसेस की बात करें, जेनॉन की बात करें तो इनके पास वैलेंस में आठ होते हैं। होते हैं, बिल्कुल होते हैं। लेकिन मैंने कहा आपके वैलेंस में तो छह इलेक्ट्रॉन होते हैं और आप oxidation state दिखा रहे हो प्लस एट। इसका मतलब ये हो गया कि आपकी oxidation state आठ, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ आप आठ आठ इलेक्ट्रॉन छोड़ सकते हो, आठ इलेक्ट्रॉन लूज कर सकते हो। भाई किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आना, किसी भी एलिमेंट पे पॉजिटिव चार्ज आना, क्योंकि मैंने कल आपसे बात की कि oxidation state, oxidation state कैसे होती है? ए और बी के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस और bond की वजह से डिफरेंस, bond में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, और जब डिफरेंस है तो ऑब्वियस सी बात है ए से इलेक्ट्रॉन खींचे जाएंगे। कौन खींचेगा? बी खींचेगा, तो इस पे पार्शियल नेगेटिव, इस पे पार्शियल पॉजिटिव। कितने खींचेगा? आठ आठ इलेक्ट्रॉन खींचेगा, बिल्कुल खींच रहे हैं। oxidation state हमने निकालनी सीखी है और उसमें हमने देखा कि भाई सल्फर तो आठ oxidation state शो कर रहे हैं ना, ये कतई पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सल्फर मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है, क्योंकि उसके वैलेंस में होते ही छह इलेक्ट्रॉन्स है, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर ऑक्सीजन फैमिली में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, सल्फर छह इलेक्ट्रॉन शो कर सकता है मैक्सिमम, तो फिर आखिर ऐसा क्या हो गया कि सल्फर को oxidation state प्लस एट दिखानी पड़ी? तो क्या हम गलत हैं? बहुत बड़ा क्वेश्चन, बहुत बड़ा क्वेश्चन। क्या शायद हम गलत हैं? शायद जो फॉर्मूला हमने पढ़ा है वो गलत है? हो सकता है भाई फॉर्मूला गलत हो सकता है, जो हमने पढ़ा है वो फॉर्मूला गलत हो सकता है। तो हम यहां पे बात जानने हैं, हमने कहा ना भाई ना, ना तो हम गलत है ना हमारा फॉर्मूला गलत है, हमने जो फॉर्मूला अप्लाई किया है oxidation state निकालने का वो बिल्कुल बिल्कुल सही है, एकदम सही है।
तो हमने आखिर पूछा भाई आखिर ऐसा क्यों कि हमारे पास में इसकी oxidation state है वो 8 आ रही है और सल्फर अपनी oxidation state 8 दिखा ही नहीं सकता। चलो कोई बात नहीं है, हो सकता है एक आध कंपाउंड में गलती आ भी जाए, हो सकता है, कोई जरूरी नहीं है हो ऐसा, हो सकता है हो गई हो गलती, छोटी मोटी गलती चलती रहती है। हम और एग्जाम्पल लेने चले, और एग्जाम्पल समझने चले। हमने कहा भाई क्रोमियम ले भाई CrO5, आओ भाई तुम्हारी स्ट्रक्चर देखते हैं, तुम्हारे ऊपर देखते हैं कितनी oxidation state है। तो क्रोमियम ने कहा मेरी oxidation state निकालनी है, हमने कहा बिल्कुल निकालनी है। बोले एक्स, ठीक है बहुत अच्छी बात है। हमने पूछा भाई ऑक्सीजन है, बिल्कुल है, 2 5 बराबर 0, तो एक्स बराबर 10 है। कमाल हो गया, कमाल है ये तो। कमाल ये है कोई भी एलिमेंट 8 इलेक्ट्रॉन अपने ऑक्टेट को पूरा करने के लिए करता है, मैक्सिमम 8 oxidation state शो कर सकते हैं, लेकिन यहां, यहां तो ये 10-10 इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, प्लस 10 oxidation state. इस हिसाब से ना भाई एक आध जगह पे गलती हो जाए तो चल जाता है, लेकिन ये नहीं कि हम बार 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 उस गलती को रिपीट करें, बार बार हमारे पास में वही गलती रिपीटेशन बन जाए, नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ये डेफिनेट है कि कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है, मतलब गड़बड़ है दया, दया कुछ तो गड़बड़ है। किसमें गड़बड़ है? हो सकता है हमारा फॉर्मूला गलत हो, हो सकता है भाई फॉर्मूला गलत हो। तो अब हम जब पूछने गए इनसे, हमने इससे पूछा भाई बता कहां गड़बड़ है, आप 8-8 इलेक्ट्रॉन, बोले नहीं मैं तो 6 ही oxidation state शो करता हूं और मैं 6 ही कर रहा हूं, उससे ज्यादा मैंने किसी को नहीं दिया। हम बार बार पूछ रहे हैं, जैसे ऐसा नहीं होता है हम जब कोई सामने दोषी ना हो, कोई दोष किए भी ना हो और हम उसको बार बार पूछे नहीं तूने किया है, तो वो कहेगा मैंने किया ही नहीं, मेरी कोई गलती ही नहीं है। बोले नहीं गलती तो है, आप गल, आप कह रहे हो गलत नहीं हो, लेकिन बाहर से तो दिख रहा है। बोले बाहर से दिखने दो मेरे भाई, मैंने कुछ नहीं किया, मैं अभी भी एकदम साफ हूं, मैं पहले भी साफ था, मैं पहले भी सच बोल रहा था, अब भी सच बोल रहा हूं, मैं 6 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन कभी नहीं छोड़ सकता। तो फिर हमने कहा ध्यान से सुनना, ये बाहर वाले लोग ऐसा क्यों चिल्ला रहे हैं कि ये तो गलत है, ये गलत है। बोला अगर यदि मैं गलत हूं तो मैं दिखता गलत, मैं गलत नहीं हूं तो गलत नहीं हूं तो क्या है, क्या है फिर यहां पे? बोले देखो आपने जो कंपाउंड बनाया है H2SO5, इसमें oxidation state प्लस एट आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए? बोले आनी चाहिए फॉर्मूले के हिसाब से, लेकिन जब मेरी स्ट्रक्चर देखोगे, जब मेरी स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको बहुत अच्छे से आराम से क्लियर हो जाएगा कि भाई एक्चुअल में मेरी oxidation state प्लस सिक्स ही है।
हमने पूछा स्ट्रक्चर के बेस पे, बोले हाँ बिल्कुल स्ट्रक्चर के बेस पे, चलो जरा देखते हैं, कैलकुलेट करके देखते हैं। हमने पूछा बताओ भाई आपकी स्ट्रक्चर बताओ फिर कैसी है स्ट्रक्चर। इसने कहा मेरी जो स्ट्रक्चर है देखो, sulphur double bond oxygen double bond oxygen, oxygen ने bond बनाया OH से, बिल्कुल बनाया, OH से bond बनाता है। ये तो स्ट्रक्चर होती है हमारी H2SO4 की। ध्यान से देखना, पहले मैं एक छोटा सा स्ट्रक्चर के बेस पे एग्जांपल बना रहा हूं, उसके बाद हम स्ट्रक्चर खुद बनानी सीखेंगे कि स्ट्रक्चर कैसे बनती है, बनानी सीखेंगे हम, जरा ध्यान से समझना। हमने पूछा H2SO4, भाई तुम्हारी स्ट्रक्चर ऐसी होती है? बोले बिल्कुल मेरी स्ट्रक्चर ऐसी होती है। सल्फर अपने सराउंडिंग में कितने bond बना सकता है? बोले छह bond बना सकता है, बना रखे। तो हमने कहा कंपाउंड हमारा H2SO4 नहीं है, H2SO5 है। इस कंपाउंड में बताओ कि यहां पे कौन सी स्ट्रक्चर आएगी। हमने कहा चलो ये भी देख लेते हैं। तो इस सल्फर ने कहा मेरी जो स्ट्रक्चर होगी वो स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होगी। हमने कहा है आपकी स्ट्रक्चर ऐसी है? बोले हाँ मैं ऐसा दिखता हूं, मैं दिखने में ऐसा हूं, ऐसा हूं, मैं और कोई bond नहीं है, ऑक्सीजन ने कोई और बाहर से अलग से bond नहीं बनाया। हमने कहा अच्छा चलो, शायद आपकी जब स्ट्रक्चर ऐसी है, हो सकता है कि शायद गलती हो रही हो, हो सकता है कि आपकी स्ट्रक्चर गलत हो। बोले नहीं स्ट्रक्चर मेरी बिल्कुल सही है। और जब स्ट्रक्चर सही है तो बोले अब oxidation state निकाल के देखो, आपको वही नजर आएगी जो आप प्लस सिक्स मानते आए हो। चलो हम निकालने चले। हमने कहा ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, बिल्कुल electronegative. Oxygen is more electronegative, बिल्कुल इलेक्ट्रोनेगेटिव, मतलब दो पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे दो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। ऑक्सीजन और सल्फर में फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, इस पे पार्शियल नेगेटिव, इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। सेम काम नीचे हो रहा है, सेम काम नीचे हो रहा है, दो पार्शियल नेगेटिव, दो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। सेम काम यहां पे partial negative, partial positive, partial negative. Hydrogen से खींचा इलेक्ट्रॉन तो पार्शियल नेगेटिव, पार्शियल पॉजिटिव। हमने पूछा भाई देखो अब जरा काउंट करो सल्फर पे oxidation state कितनी है, तो इसने कहा दो डेल्टा प्लस, दो डेल्टा प्लस चार, एक एक और एक, छह। वाह very good, six delta plus. Structure में तो सही है, स्ट्रक्चर के बेसिस पे तो ये बिल्कुल सही है। अब हम इसको एक्चुअल देखने चले कि भाई एक्चुअलिटी में क्या हो रहा है। हमने कहा भाई साहब एक मिनट और थम जाओ, एक मिनट और रुको जरा, और वो रुके तो हमने पूछा ये क्या है, ये ये क्या है? तो इसने कहा ये मेरा एक bond है और इस bond को ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट, ऐसे bond को हम peroxy linkage bond कहते हैं, peroxy linkage bond. ऐसा bond जिसके अंदर ऑक्सीजन ऑक्सीजन के साथ ही bond बना के बैठा है, ऑक्सीजन का ऑक्सीजन के साथ ही bond है।
अगर ऐसा bond प्रेजेंट है that bond is known as peroxy linkage bond. अब हम एक बात पूछने गए, भाई साहब ये बताओ ये peroxy linkage bond क्या होता है? बोले देखो ऑक्सीजन का ऑक्सीजन के साथ, मतलब ये दोनों सेम एटम है, ये दोनों सेम एटम है और बिल्कुल है, और अगर दोनों सेम एटम है तो इनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है वो भी जीरो होगा, और जब जीरो होगा तो क्या कोई से इलेक्ट्रॉन खींचेगा? बिल्कुल नहीं खींचेगा। इसका मतलब इस पे भी पार्शियल नेगेटिव और इस पे भी पार्शियल नेगेटिव, किसकी वजह से? इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचने की वजह से, इस bond की वजह से नहीं। इसका मतलब मेरे को एक बात क्लियर हो चुकी है कि ये वाला जो bond प्रेजेंट है ऑक्सीजन ऑक्सीजन में, इसके ऊपर भी जो oxidation state होगी वो माइनस वन होगी, इसके ऊपर भी माइनस वन होगी। तो अब मेरे को पूरी कहानी समझ में आ गई कि भाई गड़बड़ पता है क्या हो रही थी? गड़बड़ ये हो रही थी कि हम अभी तक, ध्यान से सुनना, हम अभी तक ये मान के चल रहे थे कि जितने भी ऑक्सीजन्स आएंगे, जितने भी ऑक्सीजन्स आएंगे वो सब के सब ऑक्सीजन हमेशा नेगेटिव टू चार्ज लेके चलेंगे, हमेशा हम ये मान के चल रहे थे। और हम मान के चले इस कंपाउंड में H two S O five में हम ये मान के चले कि सल्फर की oxidation state अगर मैं निकालूंगा तो ऑक्सीजन माइनस टू चार्ज, बिल्कुल भाई, बिल्कुल भाई, प्लस इसमें two x, sorry two plus sulphur के लिए एक्स तो मेरे पास में यहां से आ गया था, बिल्कुल आठ आ गया था। लेकिन जब मैंने स्ट्रक्चर देखी ना तब मुझे पता चला ये ऑक्सीजन तो माइनस दो कैरी कर रहा है, बिल्कुल सही है, ये तो हमारा मानना हुआ बिल्कुल सही बात है। ये ऑक्सीजन भी माइनस दो चार्ज कैरी कर रहा है, बिल्कुल सही है। ये ऑक्सीजन भी माइनस दो चार्ज कैरी कर रहा है, बिल्कुल सही है। इसमें तीन ऑक्सीजन तो ऐसे हैं जो minus two, minus two, minus two charge carry कर रहे हैं, लेकिन इसमें जरा गौर से देखो तो एक ऑक्सीजन है, दूसरा ऑक्सीजन है, ये दोनों माइनस वन चार्ज कैरी कर रहे हैं। अब जरा इसकी oxidation state निकाल के देखो, दो पे माइनस वन और तीन पे प्लस टू, तो जरा मानते हैं, सॉरी माइनस टू मानते हैं जरा, टू प्लस एक्स, बिल्कुल एक्स, एक्स सल्फर के लिए निकालनी है, प्लस तीन के लिए तो माइनस दो, तीन के लिए तो माइनस दो और दो के लिए माइनस एक बराबर जीरो। निकालो जरा, minus two plus two zero, minus two plus two zero, ठीक है, और x की value x is equal to plus six, yes बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। इसका मतलब ये बात डेफिनेट होगी कि मेरे पास कोई भी कंपाउंड है उसके अंदर जो डिफरेंस होगा oxidation state जो मैक्सिमम से भी ज्यादा चली जाएगी, तो उस केस में गड़बड़ हमारे फॉर्मूले में नहीं है, गड़बड़ किस में है? गड़बड़ हमारी स्ट्रक्चर में है। उस स्ट्रक्चर की गड़बड़ को पहचानना हमें।
अब बात यहां पे आ गई, दिमाग खराब हो चुका है पूरी तरीके से, माथा ठनक गया। हमने पूछा भाई ऐसा क्यों, और हमें यह कैसे पता चलेगा किस कंपाउंड में, किस कंपाउंड के अंदर ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन bond प्रेजेंट है, किसमें प्रेजेंट है और किसमें नहीं है, ये हमें कैसे पता चलेगा। तो हमें एक बोला गया कि भाई ये चीज पता करने के लिए अब आपको बिल्कुल नहीं घबराना कि भाई अगर आपको कोई भी स्ट्रक्चर दी जाएगी तो आप बहुत आसानी से फाइंड कर सकते हो किस कंपाउंड में कितनी peroxy linkage प्रेजेंट हैं। हमने पूछा अच्छा ये हम बता सकते हैं? बिल्कुल हम बता सकते हैं। कोई भी कंपाउंड जिसके भी अंदर आपको ये पता करना है कि किसके अंदर ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन bond प्रेजेंट है, तो बोले आपको सबसे पहले बिना देखे, जैसे हम मान लो आपसे कोई कह दे, ध्यान से सुनना इस बात को, एक छोटा सा एग्जाम्पल ध्यान से सुनना। जब तक आपके सामने कोई ए बंदा खड़ा है, ठीक है, आप यहां पे खड़े हो, आप देख रहे हो इसको, आप देख रहे हो इसको, आप जब शुरुआत में किसी को देखोगे, मिलोगे, ये आपसे मीठी मीठी बातें करेगा, ये आपसे मीठी मीठी बातें कर रहे हैं, वाह यस वेरी गुड, बहुत अच्छे, बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आप यही मानोगे यार ये तो बहुत अच्छा है। तो बोले आपको भी यहां पे वही मानना है, कोई भी कंपाउंड दिखेगा तो आपको वही मानना है ये कंपाउंड बहुत अच्छा है, ये बिल्कुल भी आपके बारे में बुरा नहीं सोच रहा, आप जैसा सोच रहे हो इसके बारे में ये वैसा ही सोचेगा। ठीक है भाई, बहुत अच्छी बात है। बोले आप पहले वैसा ही सोचोगे जैसा आप सोचते आए हो, अभी तक सोचते आए हो। मतलब, मतलब जैसे मान लो सपोज करो मैंने ये कंपाउंड दिया था H two S O five, ध्यान से समझना, हम शुरुआत में जब इसको देखेंगे ना तो हम इसको वैसा ही देखेंगे जैसा हम अभी तक देखते आए हैं। जैसा हम अभी तक देखते हैं, मतलब, मतलब हमने जैसी oxidation state इसमें निकालनी सीखी ना, हमने जैसे हमने इसकी oxidation state कैलकुलेट करनी सीखी है, वैसे ही हम इसकी oxidation state को कैलकुलेट करेंगे। मतलब हम इसकी oxidation state को अगर कैलकुलेट करें तो अभी हम इसकी oxidation state को जैसा हमने पीछे वाला फॉर्मूला लगाया है वैसे लगाए तो इसकी oxidation state आती है प्लस आठ, बिल्कुल आती है। हम वैसा ही आइडिया लगाएंगे जैसा हम सोचते आए हैं, अभी तक सोचते आए हैं। बोले बहुत अच्छी बात है भाई, हमने ये कर लिया काम। दूसरा, दूसरा काम क्या करूं? बोले दूसरा काम आपको ये करना है, अब इसके बैकग्राउंड में जाना है। ये तो इसके सामने से बातें हो रही है, ध्यान से सुनना, ये तो इसके सामने से बातें हो रही है, भाई बहुत अच्छा, तेरे से अच्छा कोई धरती पे है ही नहीं, बिल्कुल हम इसके सामने यही बात करेंगे। लेकिन बाद में हम इसके बैकग्राउंड को, शाम होते ही हम इसके बैकग्राउंड को चेक करने जाएंगे।
शाम हुई और शाम होते ही हम इसके बैकग्राउंड को देखने गए, और जब हम बैकग्राउंड को देखेंगे तो हम ये फाइंड करेंगे इसके पास कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो ये लूज कर सकता है, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने लूज कर सकता है। अब दूसरे स्टेप में हम ये देखेंगे, मतलब, मतलब ये सेकंड काम हमारा होगा, ये देखेंगे कि जो भी एटम होगा उसके पास में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं, या मैं ये कहूँ मैक्सिमम oxidation state कितनी शो कर सकता है। क्या उसके पास में 8 दिखाने की टेंडेंसी है? नहीं है, तो हम ये देखेंगे उसके पास मैक्सिमम कितनी oxidation state हो सकती है। तो हमने कहा सल्फर की मैक्सिमम oxidation state तो प्लस सिक्स होती है, और ये दिखा रहे हैं 8 ना, मतलब इसमें गड़बड़ है, और गड़बड़ है तो अब हम इसी डिफरेंस को, इसी डिफरेंस को हम लेके चलेंगे और फिर हम कैलकुलेट करना शुरू करेंगे oxidation state में क्या चेंज आ रहा है, कैसे निकालेंगे। तो ये जो डिफरेंस होगा ना, इनके बीच का जो डिफरेंस होगा, किसका डिफरेंस? कैलकुलेट की हुई oxidation state, calculated oxidation state, जो हमने कैलकुलेट की oxidation state minus maximum oxidation state, maximum कितनी हो सकती है, डिवाइड कर दें 2 से। कब, ध्यान से सुनना, कब और क्या, क्या फाइंड करने जा रहे हैं हम। ये हमारे पास में जो फॉर्मूला है, डिवाइड किया 2, कब, अगर if centre atom is equals to 1। ध्यान देना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मेरे पास एक फॉर्मूला निकल के आ गया, क्या फॉर्मूला निकल के आया? मेरे पास एक फॉर्मूला आ गया और वो फॉर्मूला ये आया, कैलकुलेट की हुई oxidation state minus maximum oxidation state divided by 2, that is equals to number of peroxy linkage bond. Number of peroxy linkage bond, मतलब ये मुझे ये बताएगा, ये फॉर्मूला मुझे ये बताएगा कि जो भी कंपाउंड मेरे को दिख रहा है उस कंपाउंड के अंदर कितने ऑक्सीजन ऑक्सीजन bond प्रेजेंट है, कितने bond प्रेजेंट है। कब, कब ये फॉर्मूला कब वैलिड है? ये फॉर्मूला तब वैलिड है जब हमारा सेंटर एटम केवल एक होगा, केवल एक होगा, दूसरा नहीं होना चाहिए उसमें अकेला। सेंटर एटम मेरा एक है, पहले ये फाइंड करो उसमें सेंटर एटम एक है या नहीं है। बिल्कुल यहां 1 है, 1 है तो हम फाइंड करने चले। हमने कहा भाई चलो इस कंपाउंड की स्ट्रक्चर तो हम जानते हैं, स्ट्रक्चर तो हम जानते हैं, और जब जानते हैं तो निकालते हैं, जरा जरा निकालते हैं इसमें, चलो निकालते हैं। कैलकुलेट की हुई oxidation state 8 है, मैक्सिमम 6 होती है, डिवाइड कर दे 2 से तो 2/2 बराबर 1। देखो बिल्कुल भाई बिल्कुल सही है। इसका मतलब मेरे पास में एक फॉर्मूला बिल्कुल आराम से आ गया कि कैलकुलेट की हुई oxidation state में से मैक्सिमम oxidation state को घटा दे और 2 से डिवाइड कर दे। कब? जब सेंटर एटम 1 होगा। ये मस्ट है, ये मस्ट है, इसको ध्यान रखना, सेंटर एटम 1 होना चाहिए। उस केस में, उस केस में हमारे पास जो फॉर्मूला आएगा वो फॉर्मूला ये होगा। तो हमने कहा इसके अंदर peroxy linkage bond 1 है। चलो एक और एग्जांपल लेके देखते हैं। जैसे मान लो सपोज करो मैंने कहा मेरे पास में दूसरा कंपाउंड था, दूसरा कंपाउंड कौन सा था? क्रोमियम वाला, CrO5 वाला था, बिल्कुल था। चलो निकाल के देखते हैं जरा इसके लिए। हमने कहा चलो इसके लिए oxidation state कैलकुलेट की oxidation state हमारे पास में कैलकुलेट की हुई oxidation state कितनी है, तो हमने कहा भाई ये तो कैलकुलेट की हुई तो प्लस टेन है, बिल्कुल प्लस टेन है। हमने कैलकुलेट की, जो हमने जनरली देखी थी वो तो ये है। हमने कहा कैलकुलेट तो कर ली, अब मैक्सिमम बताओ जरा, मैक्सिमम बोलो तो मैक्सिमम इसकी होती है किसकी? क्रोमियम की, that is plus six. वाह कमाल है, कमाल है। मैक्सिमम दिखाने को तो 6 दिखा सकते हैं और ये oxidation state फॉर्मूला के बेस पे 10 आ रही है ना, कुछ तो गड़बड़ है। और उस गड़बड़ को बोलते हैं नंबर ऑफ peroxy क्या linkage bonds, number of peroxy linkage bonds कितने हैं? तो मैंने कहा कैलकुलेट किए हुए oxidation state that is 10 minus maximum, centre atom 1 है या 2 है, तो 1 है, 1 है तो divided by 2 that is equals to 4 by 2 that is equals to 2। इसका मतलब ये बात हो गई, इसका मतलब मेरे को एक बात समझ में आ गई कि जो ये क्रोमियम का 5 ऑक्साइड के साथ में, 5 ऑक्सीजन के साथ में जो bond बनाए हैं ना, उनमें से 2 bond तो ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के जुड़े हुए हैं उसमें। अब ये कैसे है मुझे नहीं पता, ये हम जोड़ना सीखेंगे, लेकिन मुझे ये पता चल गया इसके अंदर peroxy linkage bonds जो हैं वो 2 bond हैं। बहुत आराम से, बहुत अच्छे से समझ में आ गया। लेकिन भाई मेरे दिमाग में एक चीज़ और चल रही थी, और वो ये कि भाई अगर मेरा कोई कंपाउंड ऐसा आ जाए जिसके अंदर एक से ज़्यादा सेंटर एटम हो तो, एक से ज़्यादा, जैसे मान लो सपोज करो मुझे कह दे C L two O eight, बोला इस कंपाउंड के लिए oxidation state निकालो, मुझे बोला इस कंपाउंड के लिए oxidation state निकाल के बताओ, तो हमने कहा बिल्कुल निकाल देंगे। लो भाई टू एक्स क्लोरीन के लिए निकालना है ना, टू एक्स प्लस ऑक्सीजन पे माइनस टू, आठ ऑक्सीजन है बराबर जीरो, निकाला हमने टू एक्स प्लस प्लस नहीं माइनस माइनस सिक्सटीन बराबर जीरो, टू एक्स बराबर सिक्सटीन और एक्स बराबर एट है। ये कैसे?
क्लोरीन तो आठ होता है, नहीं आठ नहीं होता, वो तो सेवन होता है, और यहाँ पे oxidation state आठ आ रही है। इसका मतलब, इसका मतलब क्या है, इसमें, इसमें peroxy linkage bond है, number of peroxy linkage bond present है, बिल्कुल है। लेकिन अब मेरे को एक बात समझ नहीं आई, और मुझे ये बात समझ नहीं आई कि भाई अगर मैं ये फॉर्मूला लगाऊं इस पे तो आठ माइनस सात, क्योंकि क्लोरीन की तो मैक्सिमम सात होती है, बटा दो डिवाइडेड बाय एक बटा दो, है ये क्या, ना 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या नहीं, इस bond में हाफ bond कभी नहीं हो सकता। मेरे पास ये peroxy linkage bond में bond कभी आधा देखा है क्या, हाफ bond नहीं, बिल्कुल नहीं। तो इसका मतलब मेरे पास इस फॉर्मूले में भी थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। और क्या चेंज करना पड़ेगा, अगर सेंटर एटम एक से ज्यादा है, मोर देन वन है, मैक्सिममली तो दो ही होते हैं, मैक्सिममली तो हम दो ही लेते हैं। अगर यदि हमारे पास सेंटर एटम एक से ज्यादा है तो उस केस में number of peroxy linkage bond निकालने का जो फॉर्मूला होगा वो फॉर्मूला हो जाएगा कैलकुलेट की हुई oxidation state माइनस, क्या माइनस, क्या minus, maximum oxidation state divided by one, ना कि दो, ना कि दो। ऐसा नहीं है वहां पे दो नहीं डिवाइड में, डिवाइड में वन होगा। इसका मतलब मेरे पास में peroxy linkage bond निकालने का ये जो फॉर्मूला था आठ माइनस सात बटा एक बराबर एक, तो मेरे पास में अब मुझे बहुत आराम से समझ में आ गया, मेरे को दो फॉर्मूला मिल गए और इन दो फॉर्मूलाज के बेसिस पे अब मैं कंपाउंड्स के number of peroxy linkage bond find कर सकता हूं कि किसके अंदर number of peroxy linkage bond मिलेंगे और किस में नहीं मिलेंगे, कब मेरे पास में कोई कंपाउंड में वेरिएशन आएगा, कैसे आएगा। स्ट्रक्चर को बना के हम बहुत आराम से उसमें डिफाइन कर सकते हैं उसकी oxidation state को। देखो जरा, जैसे कोई कह दे कोई एग्जाम्पल बताओ जरा इनके, लाओ भाई एग्जाम्पल देते हैं। मैंने कहा H two S two O eight, पूछी जरा इसमें oxidation state कितनी है। तो मैं आपके सामने कुछ कंपाउंड्स लिख रहा हूं, उन कंपाउंड्स में आपको oxidation state के साथ में आपको ये फाइंड करना है। ध्यान से सुनना, मैं और कुछ कंपाउंड लिख रहा हूं, बाद में उनका सॉल्यूशन भी दे रहा हूं, लेकिन पहले आपको खुद से करने हैं। जो भी मैं कंपाउंड दूंगा उन कंपाउंड्स में oxidation state निकालनी है और ये चेक करना है किसके अंदर peroxy linkage bond है और किसमें नहीं है। ठीक है, तो ध्यान से देखना, H two S two O seven, H two S two O seven, H two S two O six.
तीन कंपाउंड ये हो गए। Next compound H four P two O seven, H four P two O eight, ठीक है। उसके बाद पी फोर ओ टेन, हमारे पास ये कंपाउंड हो गया। नेक्स्ट चलो, नेक्स्ट चलो, हमारे पास में ये हो गया, हमारे पास C R two O three, हमारे पास में दूसरा है K two C R two O seven, M N O four minus या के एम एन ओ फोर, ठीक है। हमारे पास में K three C R O eight, C R O five, ये हमारे कंपाउंड हो गए। कंपाउंड मैं आपके सामने दूं C L two O seven, C L two O eight, इनके अंदर हमें कोई पूछ ले बताओ भाई इनके अंदर oxidation state भी निकालो, साथ में इनके अंदर ये बताओ कि किसमें peroxy linkage bond एग्जिस्ट करेगा और किसमें नहीं करेगा। तो चलो कैलकुलेट कर लेते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं। H two S two O eight निकाली, अगर ध्यान से सुनना, peroxy linkage bond किसमें प्रेजेंट होगा, किसमें प्रेजेंट होगा, तो मुझे एक बात ये पता चल चुकी है, जिस कंपोनेंट के अंदर oxidation state मैक्सिमम को क्रॉस कर जाए, मैक्सिमम oxidation state को क्रॉस कर जाए, जिस किसी कंपोनेंट के अंदर oxidation state maximum oxidation state को क्रॉस कर जाए, तो ये समझ लेना उसके अंदर peroxy linkage bond प्रेजेंट है। तो निकाल लो अब जरा, निकाल लो। H two S two O eight में निकालते हैं, सल्फर की oxidation state कितनी आएगी आप बताओगे फटाफट से, तो इसके अंदर आएगी प्लस सेवन, क्योंकि हमारे पास में दो सिक्सटीन फोर्टीन बचेगा और fourteen by two that is seven. इसके लिए निकालोगे तो आपको प्लस सिक्स देखने को मिलेगी। इसके अंदर निकालोगे तो इसके अंदर तो और भी कम आ जाएगी, प्लस फाइव आ जाएगी। यहां पे देखोगे तो प्लस फाइव आएगी, यहां पे देखोगे तो प्लस सिक्स आएगी, यहां पे देखोगे तो प्लस फाइव आएगी। मैं पहले ये चेक कर लेता हूं क्या इनमें है या नहीं है। प्लस सेवन, सल्फर तो plus six oxidation state show करता है, लेकिन यहाँ पे तो प्लस सेवन है, डेफिनेट है, यहाँ पे peroxy linkage bond प्रेजेंट होगा, डेफिनेट होगा, क्योंकि मैक्सिमम से ज्यादा जाते ही वहां पे peroxy linkage bond पाए जाने की पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी नहीं है, डेफिनेट है। क्लियर एकदम। यहां देखो प्लस सिक्स बिल्कुल होगा, सॉरी प्लस सिक्स है ना, प्लस सिक्स, और सल्फर की तो प्लस सिक्स ही होती है मैक्सिमम, नहीं यहां नहीं होगा, यहां पे peroxy linkage bond प्रेजेंट नहीं होगा। अगर यदि मैक्सिमम से कम है या मैक्सिमम के बराबर है तब उसमें कोई peroxy linkage bond नहीं होगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि देखो हमने कैलकुलेट की हुई oxidation state minus maximum divided by दो या एक जो भी है, अगर यदि ये इसके बराबर हो गई तो जीरो, जीरो बटा दो तो जीरो ही होगा, जीरो होगा। अगर यदि वो इससे छोटी है तो माइनस में, और माइनस में bond थोड़ी होगा, तो इसका मतलब डेफिनेट है कि हमारे पास में अगर oxidation state मैक्सिमम के बराबर या मैक्सिमम से छोटी है तो वहां पे peroxy linkage bond पाई जाने की पॉसिबिलिटी नहीं है। क्लियर? चलो आगे देखो, H two S two O six, इसमें निकाली प्लस फाइव, मैक्सिमम तो सिक्स होती है, यहाँ प्लस फाइव है, नहीं यहाँ भी नहीं होगा। आगे बढ़े, H four P two O seven plus five, phosphorus की मैक्सिमम तो फाइव ही होती है, बिल्कुल यहाँ पे कोई peroxy linkage bond नहीं है, पांच और पांच बराबर है, नहीं होगा। प्लस सिक्स, यस यहाँ मिलेगा, प्लस सिक्स में मिलेगा। पी फोर ओ टेन में नहीं, बिल्कुल नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि इसके प्लस फाइव मैक्सिमम है, बिल्कुल है। C R two O three, देखो जरा यहाँ पे, देखो जरा, देखो जरा, plus six plus three plus three, oh no, plus six होती है मैक्सिमम, नहीं होगा। K two C R two seven में निकालो, इसमें निकालोगे तो आपको प्लस सिक्स देखने को मिलेगी, नहीं बिल्कुल नहीं होगा। K M N O four maximum, manganese की maximum oxidation state plus seven होती है, प्लस सेवन नहीं बिल्कुल नहीं होगी, नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। सी आर ओ एट देखो जरा इसमें निकालो, K three C R O eight, तो यहां निकालते हैं sixteen thirteen, yes plus thirteen, plus thirteen, chromium पे oxidation state plus thirteen, yes बिल्कुल मिलेगा, डेफिनेट मिलेगा। प्लस सिक्स ही तो होती है मैक्सिमम, और यहां तो प्लस थर्टीन आ रही है, बिल्कुल मिलेगा, डेफिनेट मिलेगा। सी आर ओ फाइव में अगर कोई पूछ ले बताओ सी आर ओ फाइव में, तो सी आर ओ फाइव में हमारे पास में क्या होगा, प्लस टेन, प्लस टेन थोड़ी होती है, यस बिल्कुल होगा। यहां देखो C L two O seven plus seven oxidation state, ना क्लोरीन तो दिखाता प्लस सेवन है, बिल्कुल शो करता है, यस इसमें नहीं होगा। यहां देखो C L two O eight में तो प्लस एट आएगी, oxidation state प्लस एट आएगी और प्लस सेवन मैक्सिमम होती है, यस बिल्कुल यहां पे peroxy linkage bond प्रेजेंट होगा। एकदम क्लियर हो गया, एकदम क्लियर हो गया, एकदम क्लियर हो गया। तो सबसे पहले आपका काम यह है peroxy linkage bond को फाइंड करना। जो भी कंपाउंड आपको दिखे उसमें ये चेक करो कि उसके अंदर peroxy linkage bond कितने हैं, कैसे निकालते हैं वो मैंने आपको समझा दिया है। बात क्लियर हो गई, एकदम क्लियर हो गया। अगर यदि आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, एकदम समझ में आ गया, तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें। कोई भी डाउट बचा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much and have a nice day. Bye bye, take care.